फाइनली यार हम तुम लोगों के लिए एक्स्ट्रा टॉपिक एक्स्ट्रा टॉपिक के वीडियो नहीं लाए, यानी कि मेन टॉपिक के ऊपर वीडियो ला लिए। और हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं वो है sound. देखो यार हम लोग ग्रेविटेशन ख़त्म कर चुके हैं और sound भी एक अच्छा चैप्टर है फिजिक्स के लिए हमको लगता है, इसीलिए मैंने स्टार्ट कर दिए हूँ तुम लोगों के लिए sound chapter. So sound chapter का आज फर्स्ट वीडियो है, ऐसे ही जाते रहेगा तुम लोगों के पास वीडियो, साथ ही साथ एक्स्ट्रा टॉपिक भी आने वाला है। अभी मैं थोड़ा लेट चल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सुबह पे थोड़ा सा काम रहता है, तो चलो रात में देखना। सो पढ़ते हैं sound अच्छे से, कंसेप्ट क्लियर करते हैं एकदम अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देखो sound is a form of energy. Sound क्या होता है? बेसिकली एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है, एनर्जी का एक फॉर्म होता है। It causes sensation of our ears, it causes sensation, एक ऐसा सेंसेशन क्रिएट कर देता है। कभी-कभी तो अच्छा सेंसेशन क्रिएट करता है, कभी-कभी कुछ ऐसा भी sound होता है जो कि हम लोगों का ईयर पे अलग, अ, बुरा, बुरा सेंसेशन क्रिएट कर देता है। It is produced by bodies which vibrate. किसी भी बॉडी अगर वाइब्रेट करेगा तो वहाँ से sound निकल के आएगा। ये तीन पॉइंट sound के लिए मस्ट एंड बेसिक पॉइंट है। अगर ये तीन पॉइंट तुम्हें पता है कि sound is a form of energy, it causes sensation of our ears, it is produced by bodies which vibrate, अगर तुम्हें तीनों सेंटेंस पता है sound के बारे में तो तुमको डेफिनेशन ऑटोमेटिक आ जाएगा। ये तीनों को मिला के तुम लोग डेफिनेशन बनाओगे। मैं डेफिनेशन नहीं बनाऊंगा, मैं तुम लोगों को पॉइंट्स दे दिए तीनों, और इन तीनों पॉइंट्स को लेके तुम लोग डेफिनेशन बनाओ घर पे अपना नोट कॉपी में। तो चलो अब आते, मैंने तो बता दिया <coughs> मैंने तो बता दिया कि, अ, it is produced by bodies which vibrate, जो बॉडी वाइब्रेट करेगा वहाँ से प्रोड्यूस होगा। इसका मतलब sound प्रोड्यूस होने में वाइब्रेशन ज़रूरी है। सो ऐसा प्रूफ करना है, हम तो बता दिए, साइंस तो मुंह का बात नहीं सुनता है, साइंस तो प्रूफ चाहता है। तो अब मैं तुमको बताता हूँ प्रूफ, अगर तुम कर पाओगे तो कर लेना एक्सपेरिमेंट घर पे। एक, आ, ट्विन फ्रॉक लेना, ट्विन फॉर्क बोलते हैं इसको, जो दिख रहा है तुमको, और उसे अच्छे से मारना, ठीक है।
जब तुम मारोगे इट प्रोड्यूसेस sound. जब तुम एक डंडे से मारोगे, लोहे का डंडे से एक ट्विन फ्रॉक को मारोगे, अब झटाक से मारोगे तो टन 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 ऐसे करके आवाज़ देगा, ठीक है। It produces sound but we unable to detect the vibration. Sound तो ज़रूर देगा, लेकिन वाइब्रेशन कहाँ गया भाई? तुमने तो बोला था कि sound होने के लिए वाइब्रेशन चाहिए, वाइब्रेशन नहीं है तो sound कैसे आ जाएगा? तुमने आप ये बोले थे ना, लेकिन यहाँ पे वाइब्रेशन हम लोगों को दिख नहीं रहा। वाइब्रेशन दिखेगा भी नहीं उतना, बहुत थोड़ा थोड़ा वाइब्रेशन हो रहा है ना, बहुत फास्ट हो रहा है, इसीलिए हम लोगों को दिखेगा भी नहीं और sound बस सुनाई देगा। अब क्या करना पड़ेगा तुमको इसके लिए? अगर तुम्हें वाइब्रेशन दिखे, इसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा? If we came contact of such pith balls, वहाँ पे वो जो ट्विन फ्रॉक है उसके अंदर एक पिथ बॉल होता है काला रंग का, उसे अगर तुम रखोगे तो वो क्या होगा, वो फ्लिक हो जाएगा। फ्लिक हो जाएगा मतलब वो फेंका जाएगा। एक मतलब अगर तुम एक साइड रखोगे ना तो वो मतलब क्या फ्लिक कर जाएगा, थोड़ा सा हट जाएगा। फिर अगर इधर लगेगा तो थोड़ा सा हट जाएगा, ऐसे करते करते ना वो नीचे गिर जाएगा। इसी से मालूम पड़ता है। और क्या होगा, sound भी थोड़ा सा कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? वो जो वाइब्रेशन हो रहा था दोनों साइड, वो वाइब्रेशन को थोड़ा सा कम कर दिया पीथ वॉल, साथ ही साथ पूरा कंप्लीटली उसे बंद नहीं कर पाया, वो खुद फेंका गया। इसका मतलब उसके अंदर दोनों वाइब्रेशन चल रहा था। वाइब्रेशन एक मोशन होता है, वाइब्रेशन कुछ नहीं होता है, वाइब्रेशन एक मोशन होता है, जिस मोशन के वजह से sound प्रोड्यूस होता है, और उसी sound प्रोड्यूस होता है तुमको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो ऐसा एक्सपेरिमेंट कर लेना तो तुमको समझ में आ जाएगा कि भाई sound है यहाँ पे, मतलब वाइब्रेशन भी है। That's proof that sound is produced by vibrating bodies. ये तुम लोगों को प्रूफ प्रूफ हो जाएगा आसानी से। एक चीज़ याद रखना, sound produces by all vibrating bodies, लेकिन ऐसा नहीं है कि सब sound हम लोगों के कानों में सुनाई दे, ठीक है। इसके बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बहुत सारे sound होता है, उस उसमें ना तुम लोग देखोगे बहुत सारा sound होता है जिस जिस sound को हम लोग नहीं सुन पाते, बल्कि उसमें वाइब्रेशन रहता है लेकिन हम लोग नहीं सुन पाते। ये कुछ हम लोग का ईयर का कैपेसिटी बोल सकते हो, या फिर भगवान ऐसा बना दिया गया। तो चलो जो भी है, अब देखो, जब वाइब्रेशन होता है, हम जब बात कर रहे हैं, तुम जब बात सुन रहे हो, तुम्हारे कान में मेरा बातों का वाइब्रेशन जा रहा है, चाहे हो सकता है हेडफोन से जा रहा है, बिना हेडफोन से जा रहा है। When we speak sound is produced by the vibration of vocal cord. हम जब बात करते हैं तो हम लोगों का जो वोकल कॉर्ड है वो बहुत ज़ोर से ना वाइब्रेट करता है। अगर तुम ज़ोर से किसी को बुलाओगे, ज़ोर से बातें करोगे तो तुम्हारा वोकल कॉर्ड भी ज़ोर से वाइब्रेट करेगा। अगर तुम धीरे धीरे करोगे तो तुम्हारा वोकल कॉर्ड भी धीरे धीरे वाइब्रेट करेगा। लेकिन मैं तो ज़ोर से ही तुमसे बात कर रहा हूँ, इसीलिए मेरा वोकल कॉर्ड वाइब्रेट कर रहा है ज़ोरों से, ठीक है। When we speak sound is produced by the vibration of vocal cord. और वोकल कॉर्ड कहाँ रहता है, मैंने यहाँ पे नहीं लिखे, लैरिंग्स पे रहता है। लैरिंग्स वो कैविटी होता है, ठीक है, मेरे को उतना नहीं पता है, लेकिन when we speak sound is produced by the vibration of vocal cord. बस इस लाइन को लिखने का मेरा यही मकसद है कि तुम्हें ये सब पता रहे कि वोकल कॉर्ड होता है और वो वोकल कॉर्ड का वाइब्रेशन के वजह से हम लोग बात कर पाते, और एग्ज़ाम पे तुम ये लाइन जाके लिख सकते हो। और एग्ज़ाम्पल के दौरान वाइब्रेशन से बातें होता है, ये तुम लिख सकते हो एग्ज़ाम्पल के दौरान। साथ ही साथ कभी-कभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम पे क्वेश्चन भी आ जाता है ऐसा छोटे-मोटे बात पे, तो वो तुम क्लियर कर सकते हो। चलो अब मैं तुमको बताता हूँ, ये जो Sound है ये तो वाइब्रेशन से क्रिएट हो रहा है, बट इसे अगर जाना होगा तो क्या होगा। मतलब हम जो बात कर रहे हैं तुम्हारे पास तक कैसे पहुंच रहा है। ये जो मैंने बात किया यहाँ से तो तुम्हारे पास तक कैसे पहुंच रहा है, ये बहुत ही मतलब क्या बोले दिमागदार काम है। मतलब मैं इधर हूँ, तुम मेरे बहुत सामने हो, पन-, पचास फीट सामने हो, तो तुम्हारे तक Sound पहुंचाना पड़ेगा मेरे को, तो ऐसे मेरे को चिल्लाना पड़ेगा, बहुत ज़ोर से चिल्लाना। अगर तुम दो तीन फीट सामने हो तो कोई दिक्कत नहीं, मैं इधर से थोड़ा सा बुलाऊंगा तो तुमको Sound सुनेगा। इसका मतलब क्या है, Sound किसी मीडियम से आगे बढ़ता है, ठीक है। Sound is transmitted in the form of mechanical waves. एक चीज़ याद रखो, Sound कैसे जाता है, अगर ये भी क्वेश्चन में आता है बहुत सारे, sound is transmitted in the form of mechanical wave. ऐसे तुम लोगों को एमसीक्यू दे देगा, sound is transmitted in the form of dash, देखिए नीचे तीन चार पांच ऑप्शन दे देगा वेव का, तो लिखना है मैकेनिकल वेव, ठीक है।
और ये जो मैकेनिकल वेव है, ये वेव का टॉपिक जब पढ़ोगे तुम लोग तब तुम लोगों को समझ में आएगा मैकेनिकल वेव्स। और ये जो मैकेनिकल वेव्स है ना, ये मैकेनिकल वेव्स किसी मीडियम चाहता है। Sound ट्रैवल करता है मैकेनिकल वेव के दौरान, Sound ट्रांसमिट होता है एक जगह से दूसरे जगह पर मैकेनिकल वेव के दौरान, ठीक है। और जो ये मैकेनिकल वेव है, एक चीज़ अच्छा से समझो, sound transmitted on the form of mechanical wave. Sound mechanical wave के दौरान ट्रांसमिटेड होता है। और ये जो मैकेनिकल वेव ना, मैकेनिकल वेव को ट्रांसमिटेड होने के लिए कुछ मीडियम चाहिए। इसका मतलब घुमा फिरा के क्या आ गया, वही Sound आ गया। वही Sound को कुछ मटेरियल, कुछ मीडियम चाहिए उसे ट्रांसमिट करने या फिर एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए कुछ मीडियम चाहिए Sound को। तो घुमा फिरा के एक ही बात आ गया कि sound needs medium to travel, the sound also needs medium to propagate और ट्रेवल, ठीक है। जैसे Sound के पास एक प्रॉपर्टी होता है मैकेनिकल वेव वाला, और वो जो मैकेनिकल वेव होता है वो मटेरियल चाहता है, need medium, mediums material to travel. इसका मतलब वही घुमा फिरा के हो गया, Sound नीड्स ऑल्सो मीडियम। और वो मीडियम क्या होगा, लिक्विड होगा, गैस होगा और सॉलिड होगा, ये तीनों में से कुछ हो, ठीक है। तो चलो अब तुम लोगों को मैं एक एक्सपेरिमेंट दिखाऊंगा। देखो तुम लोग वो एक्सपेरिमेंट देखो, ये है एक बेल जार, ठीक है। ये जो तुम लोगों को सामने दिख रहा है ये है एक बेल जार। और इधर देखो बेल जार या फिर ग्लास जार। अब आ, मैंने जो बोल दिए कि Sound ट्रांसमिट होने के लिए कुछ मीडियम चाहिए, वही मैं प्रूव करने यहाँ पे आया हूँ। इधर देखो बेल जार क्यों बताए, इसके पीछे रीज़न है। इधर देख रहा है इलेक्ट्रिक बेल है, इधर वायर्स है, और ये जो ऊपर में जो लीड है ये कॉर्क से बने हुए हैं। और ये जो है एक आउटलेट टू वैक्यूम पंप दिया हुआ है, और ये जो पूरा बना हुआ है ये ग्लास का सेटअप है, ठीक है। अब क्या किया हम लोग पहले बार क्या किए, इसमें इस जो आ, बेल जार है ना, इसमें पूरा पूरा का पूरा हवा है, ठीक है, गैस है, ठीक है। अब हम लोग क्या किए, वो जो बेल है बेल बजा दिए, बेल बज गया भाई, बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरी बार हम लोग थोड़ा मजा किए, क्या किए, ये जो आउटलेट वैक्यूम पंप है इससे सब एयर को हम लोग पंप आउट करके बाहर कर दिए, ठीक है। देख रहा है मैंने लिख के रखा एयर आउट, सारे एयर को आउट कर दिए। अब क्या किए, बेल बजा बेल बजा दिए, सारे एयर को आउट कर दिए उस ग्लास जार से, खाली हो गया पूरा एयर। अब क्या किए, सब बंद कर दिए, बंद करके बेल बजा दिए, बेल बज, बज नहीं रहा, बेल बजा दिए, बेल बज नहीं रहा, ऐसा फीलिंग्स हुआ। तो इस हिसाब से तुम क्या बोल सकते हो कि sound को अगर सुनने के लिए या फिर यहाँ पे sound हम लोग क्यों नहीं सुन पा रहे, क्योंकि sound ट्रैवल नहीं हो पा रहा है। जब sound ट्रैवल हो पाएगा तभी तो हम लोगों का कान में आएगा। पहले यहाँ पे एयर था जिसके वजह से sound ट्रैवल होके हम लोगों का कान में आया, लेकिन अभी तो कोई एयर नहीं है जिसके वजह से sound हम लोगों के कान पे ट्रैवल होके नहीं आ पाया। इसका मतलब ये बोलता है कि sound needs a material to travel, या फिर sound needs a medium to travel. इसका भी प्रूफ मैं तुमको दिखा दिया। एक क्वेश्चन पे आ जाते हैं, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही इम्पोर्टेंट सा क्वेश्चन है, इसलिए मैं तुम लोगों को बताता हूँ। Which of the following bell jar gives us loud sound and why? यहाँ पे दोनों बेल जार की बात किया गया है, एक एच टू प्लस बेल जार है, मतलब एक बेल जार है जिसमें एच टू गैस है, और एक बेल जार है कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें घुसाया हुआ। अब बोल रहा है कि किसमें ज़्यादा, किसमें ज़्यादा sound प्रोड्यूस होगा और क्यों होगा, किसमें ज़्यादा sound प्रोड्यूस होगा और क्यों होगा। इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी ओ टू बेल जार में ज़्यादा sound प्रोड्यूस होगा, एच टू से एच टू में लोअर sound प्रोड्यूस होगा, सी ओ टू में ज़्यादा sound as compare to C O two, ठीक है, ठीक है। सो अब जो क्यों हो रहा है ऐसा, सी ओ टू में ज़्यादा sound क्यों प्रोड्यूस हो रहा है, because it is more denser than H two. H two के, एच टू के हिसाब से ये ज़्यादा डेंसिटी, डेंसिटी है सी ओ टू का, इसीलिए ज़्यादा, अ, उसमें ज़्यादा sound प्रोड्यूस होगा। एक तुम सिंपल सी बात करो तो तुम लोग देखना कि, अ, किसी भी अगर तुम लोग देखना किसी भी अगर तुम लोग, अ, बाहर जैसे बात करते हो, बाहर एक डंडी को मारोगे तो जितना sound होगा, एक, ए, एक लोहे का डंडे को फिर मारोगे तो कितना ज़्यादा sound होगा। इसका मतलब पहले तुम गैसियस मीडियम पे मारे थे तो उसमें sound ही नहीं हुआ, जब तुम सॉलिड मीडियम पे मारो तब ज़्यादा sound हुआ, क्योंकि सॉलिड का डेंसिटी ज़्यादा होता है और यहाँ पे सी ओ टू का डेंसिटी भी ज़्यादा हुआ, इसीलिए इसमें लाउडर sound देता है। और ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है और इम्पोर्टेंट भी है, इसीलिए मैंने तुम लोगों को बता दिया। तो आज के लिए बस इतना ही पढ़ो। sound मीडियम चाहता है propagation के लिए और sound वाइब्रेशन चाहता है अपने बजने के लिए, ठीक है। इतना ही पढ़ो। थैंक यू, फिर मिलते हैं दूसरे किसी वीडियो में। तो चलो, थैंक यू।